Hey guys, this is RJ और आज हम लेकर आए हैं आपके लिए एक नया कोर्स quantum chemistry. अगर आप तैयारी कर रहे हो CSIR net JRF chemical science के एग्जाम की, तो आपको पता होना चाहिए कि quantum chemistry आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट चैप्टर है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो ये एग्जाम के अंदर आपको समथिंग अराउंड 25 से लेकर 35 मार्क्स के बीच में देखने को मिल जाएगा। अगर आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखे होंगे तो आपको पता होगा कि पार्ट बी के अंदर भी और पार्ट सी के अंदर भी इसके क्वेश्चंस को पूछा जाता है और एक साल तो ये एग्जाम के अंदर आपसे 55 मार्क्स का भी पूछा गया है। हालांकि मैंने अब तक quantum chemistry के दो लेक्चर्स अपलोड कर दिए हैं जहां पर मैंने आपको बेसिस के बारे में बताया था quantum chemistry के, लेकिन उस वक्त मेरा जो टीचिंग स्टाइल था, टीचिंग फॉर्मेट था, वो थोड़ा सा डिफरेंट था। उस वक्त मैं आपको व्हाइट बोर्ड और मार्कर के साथ देखने को मिल जाऊंगा। अभी हम लोग आपको ग्राफिक्स की हेल्प से पढ़ा रहे हैं, इसीलिए मैं चाहता हूं कि आपके लिए मैं एक लेक्चर को दोबारा बनाऊं ताकि आपका quantum chemistry को पढ़ते हुए फॉर्मेट बिल्कुल भी चेंज ना हो। अगर आप बात करो किसी बुक्स की, जब आपने किसी बुक्स को पढ़ते हो तो आप वहाँ पर नोट करते होगे कि जो आपका टाइटल होता है, जो आपके सब टाइटल होते हैं, वो अलग अलग फॉन्ट में लिखे होते हैं। टाइटल्स का अलग फॉन्ट होता है, सब टाइटल का अलग फॉन्ट होता है और जो डिस्क्रिप्शन होता है उसका एक अलग फॉन्ट होता है। अगर आप बात करो अपने खुद की नोट्स कॉपी की, तो आप भी कोशिश करते हो कि जो आपकी हेडिंग लिखी हो वो ब्लैक पेन से लिखी हो, डिस्क्रिप्शन हो वो ब्लू पेन से लिखा हो। अगर आपको कुछ चीज़ हाईलाइट करनी हो तो आप हाईलाइटर का यूज़ करते हो, रेड पेन और ग्रीन पेन का यूज़ करते हो और आपको कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें टिक करनी होती है। तो उसी तरीके से ही हमारी साइकोलॉजी हमें कहती है कि अगर हम लोग एक फॉर्मेट से किसी चीज़ को पढ़ते हैं तो उस चीज़ को याद करने में हमें थोड़ी सी आसानी मिल जाती है। इसीलिए मैं चाहता हूं कि जब हम एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर की बात कर रहे हो, जब हम quantum chemistry की बात कर रहे हो, तो आपका फॉर्मेट बिल्कुल भी चेंज ना हो। इसीलिए मैं आज इस लेक्चर को दोबारा से अपलोड कर रहा हूं, जहां पर हम लोग जो मैंने दो लेक्चर पहले दिए हैं, lecture 1 और lecture 2 quantum chemistry के, उन दोनों लेक्चर की आपको मैं यहाँ पर एक रिवीजन करा दूँ। क्योंकि ये लेक्चर एक रिवीजन लेक्चर होने वाला है, इसलिए थोड़ी मेरी जो पेस होगी वो थोड़ी सी तेज़ होगी। अगर किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम के ऊपर आपको कोई चीज़ समझ में ना आ रही हो तो मैं आपसे रिकमेंड करूंगा कि जो मैंने दो लेक्चर पहले अपलोड किए हैं आप उनके ऊपर जाएं और चीज़ों को अच्छे से समझ कर आएँ। मैंने उस लेक्चर के अंदर भी बातें सब वही की है, भले ही मेरा फॉर्मेट अलग हो, लेकिन बातें सभी इंपॉर्टेंट मैंने वहाँ पर भी की है। तो अगर आपको स्पीड तेज़ लगती है तो आप उन दोनों लेक्चर को भी फॉलो कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं आज का कोर्स और शुरू करते हैं lecture 1 of quantum chemistry. Hey guys, this is RJ and welcome to this revision class of quantum chemistry, जहां पर हम लोग रिवाइज कर रहे हैं lecture 1 और lecture 2 जो मैं अपलोड कर चुका हूं quantum chemistry के। क्योंकि आपका फॉर्मेट चेंज ना हो इसीलिए मैं इस लेक्चर को दोबारा अच्छे से अपलोड कर रहा हूं और आप लोग यहां पर स्क्रीन पर देखते देखते अपने नोट्स को भी अच्छे से बना सको। तो चलिए स्टार्ट करते हैं quantum chemistry. जैसे कि मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है कि quantum chemistry आपसे CSIR net के अंदर समथिंग अराउंड 25 से लेकर 35 मार्क्स की पूछी जाती है। ये इससे ज़्यादा की भी हो सकती है लेकिन इससे कम की बिल्कुल भी नहीं होगी। एटलीस्ट 25 मार्क्स की तो आप उसको क्वेश्चन के पेपर के अंदर ईजिली देख पाओगे। अगर मैं बात करूँ CSIR net JRF chemical science की कट ऑफ क्या जाती है, तो कट ऑफ जाती है समथिंग अराउंड 115 से लेकर 120 मार्क्स के अराउंड। मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर जनरल कैटेगरी की। अगर आप जनरल कैटेगरी के अंदर हो, अगर आपके 120 मार्क्स आ गए, that means आपका JRF for sure qualify हो गया। तो एक एग्जाम जहाँ पर आपका क्वालिफाई मार्क्स सिर्फ 120 मार्क्स है, उस एग्ज़ाम के अंदर आपके पास कोई टॉपिक 30 मार्क्स का आ रहा है तो आप उसकी इंपॉर्टेंस समझ सकते हो कि आखिर उसकी इंपॉर्टेंस कितनी होगी। तो quantum chemistry उसके अंदर से एक चैप्टर है और quantum chemistry इकलौता ऐसा चैप्टर है जो आपसे इतने ज़्यादा मार्क्स आपको एग्जाम के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं quantum chemistry और रिवाइज करते हैं कि अभी तक हम लोगों ने quantum chemistry के अंदर क्या क्या पढ़ा। तो मैंने आपको उन लेक्चर के अंदर बता रखा है कि आखिर क्या हम classical mechanics के अंदर पढ़ते हैं, क्या हम quantum mechanics के अंदर पढ़ते हैं और क्यों हम शिफ्ट हुए classical mechanics से quantum mechanics की तरफ। आखिर हमें क्यों ज़रूरत पड़ी quantum mechanics की, क्यों हम लोग classical mechanics को यहाँ पर यूज़ नहीं कर सकते। मैंने आपको वहाँ बताया था कि classical mechanics और quantum mechanics दोनों ही मैकेनिक्स के अंदर हम लोग इंटरेस्टेड है निकालने के लिए। हम लोग सिर्फ कैलकुलेट करते हैं क्या, हम लोग कैलकुलेट करते हैं behaviour of matter when it is in motion. अगर मैं classical mechanics और quantum mechanics की डेफिनेशन को एक लाइन में लिखना चाहूँ तो मैं बोल सकता हूँ कि दोनों ही मैकेनिक्स के अंदर हम लोग इंटरेस्टेड हैं बिहेवियर ऑफ मैटर निकालने के लिए, जब वो मेरा मैटर क्या हो, मोशन के अंदर होता है। और यहाँ पर जो मेरा वर्ड बिहेवियर है, इससे मेरा मतलब होता है determination of values of observable. Observable से मेरा मतलब क्या है, ऑब्जर्वेबल से मेरा मतलब है पोजीशन निकाल लूँ, ऑब्जर्वेबल से मेरा मतलब है मोमेंटम निकाल लूँ, एंगुलर मोमेंटम निकाल लूँ, वेलोसिटी निकाल लूँ, एक्सेलरेशन निकाल लूँ, या फिर इन्हीं सब चीज़ों का एनर्जी निकाल लूँ, काइनेटिक एनर्जी निकाल लूँ, पोटेंशियल एनर्जी निकाल लूँ। तो इन्हीं सब चीज़ों को मैं क्या बोलता हूँ, ऑब्जर्वेबल्स बोलता हूँ। इन ऑब्जर्वेबल्स की वैल्यू को डिटरमाइन करने को मैं क्या बोल रहा हूँ, मैं उन चीज़ों को क्या बोल रहा हूँ, बिहेवियर बोल रहा हूँ। तो classical mechanics के अंदर और quantum mechanics के अंदर हम लोग इंटरेस्टेड होते हैं बिहेवियर ऑफ मैटर निकालने के लिए, जब मेरा मैटर क्या होता है, माइक्रोस्कोपिक स्केल, मेरा मैटर क्या होता है, मोशन के अंदर होता है। अब बात करते हैं हमारे पास जो मैटर होते हैं वो कितने टाइप के होते हैं। आपको पता हो कि मैटर को हम लोग क्लासीफाई कर सकते हैं दो चीज़ के अंदर। हमारे पास जो मैटर होता है वो मैक्रोस्कोपिक स्केल का भी होता है, हमारे पास जो मैटर होता है वो माइक्रोस्कोपिक स्केल का भी होता है। जो मेरा मैटर होता है मैक्रोस्कोपिक स्केल का, उसे हम क्या कर सकते हैं, उसे हम नेकेड आई से ईजिली देख सकते हैं। यानी कि मैं बात बोलूँ आपसे, यानी कि जो भी मैटर को हम लोग नेकेड आई से देख सकते हैं वो मेरा क्या है, वो मेरा मैक्रोस्कोपिक स्केल का मैटर है। मैं इस पेन को देख सकता हूँ, मैं कार को देख सकता हूँ, मैं लाइट को देख सकता हूँ, मैं कैमरे को देख सकता हूँ। ये सब चीज़ें मेरी क्या हो गई, ये मेरी क्लासीफाई होती है एज ए मैक्रोस्कोपिक मैटर। किसी भी चीज़ को, जिस भी चीज़ को आप देख सकते हो उसे हम क्लासीफाई करते हैं एज ए मैक्रोस्कोपिक मैटर। अब बात करते हैं कि आखिर माइक्रोस्कोपिक मैटर क्या होता है। माइक्रोस्कोपिक स्केल का मैटर वो मैटर होता है जिसको हम लोग देख नहीं सकते, जैसे कि एटम्स हो गए, मॉलिक्यूल्स हो गए, इलेक्ट्रॉन्स हो गए। और आपको पता ही है कि केमिस्ट्री के अंदर हम लोग किस चीज़ से डील करते हैं, हम लोग एटम से डील करते हैं, मॉलिक्यूल से डील करते हैं, इलेक्ट्रॉन से डील करते हैं। तो बेसिकली क्लास केमिस्ट्री के अंदर जो चीज़ हम पढ़ते हैं, जो मैटर की हम स्टडी करने वाले हैं, वो मैटर क्या होता है, वो मैटर मेरा होता है माइक्रोस्कोपिक स्केल का, यानी कि माइक्रोस्कोपिक स्केल के मैटर की बात करने वाले हम लोग कहाँ पर, केमिस्ट्री के अंदर। अब बात करते हैं कि आखिर मोशन कितने टाइप के होते हैं। अगर मेरा मैटर मैक्रोस्कोपिक स्केल का है तो वो मेरे को तीन मोशन करके दिखा सकता है। वो आपके सामने रख सकता है ट्रांसलेशनल मोशन, वो शो कर सकता है रोटेशनल मोशन, और वो शो कर सकता है वाइब्रेशनल मोशन। मैंने लास्ट लेक्चर में आपको अच्छे तरीके से इन चीज़ों को समझा रखा है। अगर आपको कहीं पर भी मेरी स्पीड तेज लगे तो आप lecture 1 और lecture 2 को फॉलो कर सकते हैं quantum chemistry के, आपको प्लेलिस्ट के अंदर देखने को ईजिली मिल जाएगा। अब बात करते हैं कि आखिर माइक्रोस्कोपिक स्केल के अंदर आपके पास कितने टाइप के मोशन होते हैं। यहाँ पर आपके पास तीन मोशन और कितने होते हैं, चार मोशन होते हैं। एक मोशन आपके पास यहाँ पर एक ऐड होता है, कौन सा होता है वो होता है इलेक्ट्रॉनिकल मोशन। ट्रांसलेशन मोशन यहाँ भी होता है, रोटेशनल मोशन यहाँ भी होता है, वाइब्रेशनल मोशन यहाँ भी होता है, और साथ साथ होता है एक इलेक्ट्रॉनिकल मोशन। केमिस्ट्री के अंदर हम लोग बात कर रहे हैं इलेक्ट्रॉन्स की। ये इलेक्ट्रॉन्स अपने एनर्जी लेवल के अंदर एक्साइट भी कर सकते हैं और वापस ग्राउंड लेवल के ऊपर आ भी सकते हैं। तो इस मोशन को हम लोग किससे डिनोट कर रहे हैं, इस मोशन को हम लोग बोल रहे हैं इलेक्ट्रॉनिकल मोशन, जहां पर मेरा इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा हो। तो बेसिकली आप मोटी मोटी बात आपने ये करी कि classical मैकेनिक्स और quantum mechanics के अंदर हम लोग इंटरेस्टेड हैं बिहेवियर ऑफ मैटर निकालने के, जब वो क्या हो, मोशन के अंदर हो। अगर मेरा मैटर मैक्रोस्कोपिक स्केल का है, यानी कि उस मैटर को मैं नेकेड आई से देख सकता हूँ, तो मैं वहाँ पर अप्लाई करने वाला हूँ classical मैकेनिक्स को। पर अगर मेरा मैटर जो है माइक्रोस्कोपिक स्केल का हुआ तो मैं उस मैटर को जो है वो अपने नेकेड आई से देख नहीं सकता और मैं वहाँ पर classical मैकेनिक्स को अप्लाई नहीं कर सकता। अब classical मैकेनिक्स को मैं क्यों अप्लाई नहीं कर सकता, चलिए अब इसकी बात कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर कुछ डिफरेंसेस लिखे हुए हैं यहाँ पर क्वांटम और classical मैकेनिक्स के अंदर। सबसे पहली बात मैंने लिखी हुई है कि जो मेरी quantum mechanics है वो वैलिड किसके लिए होती है, सिर्फ माइक्रोस्कोपिक स्केल के लिए होती है, और जो मेरी classical मैकेनिक्स होती है वो वैलिड होती है मैक्रोस्कोपिक स्केल के लिए। अब इस चीज़ को समझने की कोशिश करते हैं। classical मैकेनिक्स के अंदर आप लोग किस चीज़ का यूज़ करते हो, आप यूज़ करते हो न्यूटन के लॉज का, आप यूज़ करते हो आइंस्टीन की थ्योरम्स का। तो वो जो न्यूटन के लॉज है वो कहाँ से डिराइव हुए हैं, उसने ड्राइव किए हैं वो चीज़ों को ऑब्जर्व कर कर। उसने किसी माइक्रोस्कोपिक मैटर के मोशन को ऑब्जर्व किया, ऑब्जर्व करके वो चीज़ों को ऑब्जर्व करता रहा, ऑब्जर्व करता रहा, ऑब्जर्व करता रहा, और लास्ट में उसने क्या कर दिए, कुछ फॉर्मूलेज को डिराइव कर दिए। उन फॉर्मूलेज की वैल्यू की हेल्प से आप क्या निकालते थे, उन मैक्रोस्कोपिक मैटर के मोशन के टाइम पे उसका बिहेवियर क्या है उसको आप कैलकुलेट कर लेते थे। अगर मेरी कोई गाड़ी मोशन के अंदर मूव कर रही है, अगर मैं आपको बोलता हूँ कि इसकी इनिशियल वेलोसिटी इतनी है, फाइनल वेलोसिटी इतनी है, टाइम इसका इतना है, तो इसका एक्सेलरेशन कितना होगा, आप न्यूटन की इक्वेशन यहाँ पर लगाओगे, आप वहाँ से एक्सेलरेशन ईजिली निकाल लोगे। पर बात करते हैं कि आखिर वो इक्वेशन आपके पास आई कहाँ से। वो इक्वेशन आपके पास आई जब आपने उस मैटर के मोशन को ऑब्जर्व किया। That means आप उस मैटर के मोशन को देख सकते हो, आपने उसे ऑब्जर्व किया, आपने वहाँ से फॉर्मूलेज को डिराइव कर लिया। लेकिन quantum mechanics के अंदर तो जो हमारे पास मैटर होता है वो माइक्रोस्कोपिक स्केल का होता है, आप उसे देख ही नहीं सकते। अगर आप मैटर को ही नहीं देख सकते तो उसके मोशन को कैसे ऑब्जर्व करोगे? अगर आप उसके मोशन को ऑब्जर्व नहीं कर सकते तो फॉर्मूलेज को वहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते। इसीलिए हम लोग माइक्रोस्कोपिक स्केल के मैटर के लिए classical mechanics का यूज़ नहीं कर सकते, और इसीलिए हम लोग शिफ्ट हुए quantum mechanics की ओर। हमें एक नई केमिस्ट्री की यहाँ पर ज़रूरत पड़ी क्योंकि माइक्रोस्कोपिक स्केल के ऊपर हम लोग classical mechanics का यूज़ नहीं कर सकते। सेकंड चीज़ मैंने लिखी हुई है, जो quantum mechanics होता है वो मेरा कुल मिला क्या होता है, एक इनविजिबल वर्ल्ड होता है। यहाँ पर जो मेरा मैटर है वो क्या है, माइक्रोस्कोपिक स्केल का है, मैं उसे देख ही नहीं सकता, तो मेरा वर्ल्ड क्या हो गया वहाँ पर, वो मेरा वर्ल्ड हो गया इनविजिबल। classical mechanics मेरे पास जो होता है वो क्या होता है, विजिबल वर्ल्ड। यहाँ पर हम चीज़ों को देख सकते हैं, ऑब्जर्व कर सकते हैं। फिर मैंने नीचे लिखा हुआ है कि जो आपकी पूरी quantum mechanics है वो बेस्ड है किसके ऊपर, सिर्फ और सिर्फ 6 पोस्टुलेट के ऊपर। quantum mechanics के अंदर आपको 6 पोस्टुलेट जो दिए गए हैं, पूरी quantum mechanics उन 6 पोस्टुलेट के ऊपर ही डिपेंड करती है। उन पोस्टुलेट को हम आगे जाकर करेंगे जब मैं आप पहुंच जाऊंगा 7वें 8वें लेक्चर के ऊपर, क्योंकि उन पोस्टुलेट को समझने के लिए आपको कुछ टर्म्स को समझना पड़ेगा। आपको समझना पड़ेगा कम्यूटेटर क्या होता है, आपको समझना पड़ेगा हर्मिटियन क्या होता है। तो उन सब चीज़ों की जब हम बात समझ जाएंगे उसके बाद हम लोग इन 6 पोस्टुलेट को पढ़ेंगे कि आखिर ये पोस्टुलेट्स आपसे कह क्या रहे हैं या फिर आपसे वो कहना क्या चाहते हैं। ये जो पोस्टुलेट हैं आज तक प्रूव नहीं हुए, स्टिल अनप्रूवन है, लेकिन इनके ऊपर कोई भी क्वेश्चन नहीं उठाता। That means ये पोस्टुलेट आज की डेट के अंदर भी वेल एक्सेप्टेड है, इसके ऊपर कोई क्वेश्चन नहीं करता और ना ही ये चीज़ आज तक प्रूव हुई है। लेकिन एक्सपेरिमेंट अगर आप देखें फिजिकल लाइफ के अंदर तो ये पोस्टुलेट से जब हम इन पोस्टुलेट का यूज़ करके जब हम बिहेवियर निकालते हैं, जब हम ऑब्जर्वेबल की वैल्यू निकालते हैं माइक्रोस्कोपिक मैटर के लिए, तो जो हमारे पास वैल्यूज़ निकल कर आती है वो थोड़ी सी रियलिस्टिक होती है, वो हमें ठीक लगती है, वो एक्सपेरिमेंटली प्रूव हो जाती है। तो इसीलिए हम लोग इन थ्योरी के ऊपर अभी तक कोई सवाल नहीं उठाते हैं। अब बात करते हैं classical mechanics के अंदर। तो classical mechanics बेस्ड है वेल पैकेज थ्योरी, यानी कि जो थ्योरीज दी गई है न्यूटन मैकेनिक्स के पास से आप बात कर लो, आप मैक्सवेल इलेक्ट्रोडायनेमिक्स की बात कर लो, आप आइंस्टीन की रिलेटिविटी थ्योरम की बात कर लो, तो ये सब चीज़ें जो है वो प्रूव हो चुकी हैं। सब थ्योरी जो है आपको ऑब्जर्वेशन से आप इनको प्रूव कर सकते हो। तो ये जो मेरा वर्ल्ड होता है विजिबल वर्ल्ड होता है, यहाँ पर आप लोग मैटर के मोशन को देख सकते हो, देख सकते हो तो ऑब्जर्व कर सकते हो, ऑब्जर्व कर सकते हो तो आप वहाँ से फॉर्मूलेज को डिराइव कर सकते हो। लेकिन quantum mechanics के अंदर जो मेरा वर्ल्ड है वो इनविजिबल है। अगर मेरा वर्ल्ड इनविजिबल है तो वहाँ पर मैं मैटर के मोशन को देख नहीं सकता, अगर मैं देख नहीं सकता तो मैं वहाँ से फॉर्मूलेज को डिराइव नहीं कर सकता। तो classical mechanics के अंदर तो आपके पास फॉर्मूलेज हैं बिहेवियर को निकालने के लिए, तो quantum mechanics के पास ऐसा क्या है जहाँ पर हम लोग बिहेवियर को निकाल लें मैटर के। तो चलिए बात करते हैं। मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है कि quantum mechanics के अंदर observables are determined by applying predetermined operators on the wave function corresponding for the motion. यानी कि अगर मैं बात करूँ माइक्रोस्कोपिक मैटर जब मेरा मोशन के अंदर होता है तो उसके बिहेवियर निकालने के लिए मेरे पास quantum mechanics के अंदर Operators हैं। यहाँ पर फॉर्मूलेज नहीं है, क्या है, Operators हैं। उन ऑपरेटर को जब मैं वेव फंक्शन के ऊपर लगाऊंगा, वेव फंक्शन कहाँ से लेकर आऊँगा, वेव फंक्शन मैं लेकर आऊँगा जो मेरा माइक्रोस्कोपिक मैटर है, जो मेरा मोशन के अंदर है, उस मोशन के अंदर उसकी वेव फंक्शन क्या है, वहाँ से मैं वेव फंक्शन को लेकर आऊँगा। उस वेव फंक्शन के ऊपर प्री डिटरमाइंड ऑपरेटर को लगा दूंगा, जो वैल्यू निकल कर आएगी वो मेरी क्या निकल कर आ जाएगी, वो मेरी वैल्यूज ऑफ ऑब्जर्वेबल निकल कर आ जाएगी। इस चीज़ को समझने की कोशिश करते हैं। आप मैं इसी को दोबारा से पढ़ रहा हूँ, मैं पढ़ रहा हूँ कि observables are determined by applying predetermined operators on the wave function corresponding for the motion.
यानी कि अगर आपके पास किसी मोशन के कॉरस्पॉन्डिंग आपने वेव फंक्शन निकाल ली, अभी के लिए मान लो कि आपने किसी मोशन के कॉरस्पॉन्डिंग वेव फंक्शन निकाल ली, तो आपको उसके ऊपर प्री डिटरमाइंड ऑपरेटर को ऑपरेट करना है। प्री डिटरमाइंड से मेरा मतलब क्या है? इसका मतलब ये कि quantum chemistry के अंदर ये ऑपरेटर पहले से ही आपको गिवन है। जैसे आपको classical मैकेनिक्स के अंदर फॉर्मुलेज दिए हुए हैं, वहाँ वैसे ही quantum mechanics के अंदर आपको ऑपरेटर्स पहले से ही गिवन है। आपको उन ऑपरेटर्स को याद करना है, वेव फंक्शन के ऊपर अप्लाई करना है और आप वहाँ से वैल्यू ऑब्जर्वेबल निकाल सकते हो। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको किसी चीज़ की पोटेंशियल एनर्जी को निकालना है तो आप सबसे पहले quantum mechanics के पास से पोटेंशियल एनर्जी का क्या ले आओ, ऑपरेटर ले आओ, मोशन के कॉरस्पॉन्डिंग का वेव इक्वेशन ले आओ, इस वेव इक्वेशन के ऊपर इस ऑपरेटर को अप्लाई कर दो और आपके पास क्या निकल कर आ जाएगा, वहाँ से पोटेंशियल एनर्जी आपके पास निकल कर आ जाएगी। जिस चीज़ का ऑपरेटर लगाओगे वो वैल्यू आपके पास निकल कर आ जाएगी। पोजीशन निकालना है, पोजीशन का ऑपरेटर ले आओ, काइनेटिक एनर्जी निकालनी है, काइनेटिक एनर्जी का ऑपरेटर ले आओ, आपको मोमेंटम निकालना है, मोमेंटम का ऑपरेटर ले आओ। तो जिसका ऑपरेटर लगाओगे आपके पास उसकी वैल्यू निकल कर आ जाएगी। अब सवाल ये उठता है कि आप लोग वेव फंक्शन कहाँ से लेकर आओगे? तो वेव फंक्शन निकालने के लिए आपको quantum mechanics के अंदर दिए गए हैं मॉडल्स। आप कुल मिलाकर बोल रहे हो कि आपके पास जो मोशन होता है वो मोशन आपके पास चार टाइप का होता है। आप यहाँ पर बोल रहे हो कि आपके पास जो मोशन है वो मोशन आपके पास ट्रांसलेशन मोशन है, रोटेशनल मोशन है, वाइब्रेशनल मोशन है और इलेक्ट्रॉनिकल मोशन है। तो हर एक मोशन के कोरस्पॉन्डिंग आपको कुछ ना कुछ मॉडल्स quantum chemistry के अंदर दिए गए हैं। अगर मैं बात करूँ ट्रांसलेशन मोशन की तो उसके लिए आपके पास क्या है, पार्टिकल इन बॉक्स है। अगर मैं बात करूँ रोटेशनल मोशन की तो उसके लिए आपके पास क्या है, रिजिड रोटर है। अगर मैं बात करता हूँ वाइब्रेशन की, उसके लिए आपके पास सिंपल हार्मोनिक ऑक्सीलेटर है। इलेक्ट्रॉनिकल मोशन को पढ़ने के लिए आप पढ़ते हैं हाइड्रोजन एटम को। तो इन एटम्स की हेल्प, इन मॉडल्स की हेल्प से हम लोग क्या निकाल लेते हैं, हम इन मॉडल्स की हेल्प से वेव फंक्शन को निकाल लेंगे किसी भी मोशन के कॉरस्पॉन्डिंग। मान लीजिए आपका कोई मैटर, कोई माइक्रोस्कोपिक मैटर मोशन के अंदर है, वो ट्रांसलेशन मोशन के अंदर है, तो मैं ट्रांसलेशन मोशन के कॉरस्पॉन्डिंग जो मॉडल दिया गया है, यानी कि पार्टिकल इन बॉक्स जो मुझे दिया गया है, इस पार्टिकल इन बॉक्स की हेल्प से मैं उस मोशन के कॉरस्पॉन्डिंग वेव फंक्शन निकाल लूँगा। इस वेव फंक्शन निकालना हम लोग सीखेंगे जब हम इन मॉडल्स को पढ़ने वाले हैं, तब हम लोग इनको निकालना सीख लेंगे और ये बहुत ईजी होता है निकालना भी। तो आप बेसिकली वेव फंक्शन को भी ईजिली निकाल सकते हो। एक बार आपका वेव फंक्शन निकल कर आ गया मोशन के कॉरस्पॉन्डिंग, आपको उस वेव फंक्शन के ऊपर प्री डिटरमाइंड ऑपरेटर को अप्लाई करना है और आपकी ऑब्जर्वेबल की वैल्यू निकल कर आ गई। तो आप बेसिकली इस चीज़ को ईजिली यहाँ पर निकाल सकते हो। मैं एक बार लाइन को दोबारा पढ़ लेता हूँ कि quantum chemistry के अंदर observables are determined by applying pre determined operators on the wave function corresponding for motion. और classical मैकेनिक्स के अंदर आपको बताइए कि आपके पास formulas are there to calculate the value of observable. तो इतनी सी बात है। अगर आपको ये चीज़ अभी भी समझ नहीं आई तो आप lecture 1 और lecture 2 मेरा quantum chemistry का देख लीजिए, जहाँ पर मैंने इस चीज़ को अच्छे से आपको समझाया हुआ है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ के बात करते हैं कि आखिर हमारा ऑपरेटर क्या होता है। मैं आपसे बात कर रहा हूँ कि हमारे पास quantum mechanics के अंदर हमारे पास फॉर्मूलेज नहीं है, हमारे पास क्या है, हमारे पास ऑपरेटर्स हैं। तो आखिर ये ऑपरेटर क्या होता है? तो operator is an entity that operates on a function and generate a new function. आप ऑपरेटर को किसी फंक्शन के ऊपर अप्लाई करोगे तो या तो वो आपको नया फंक्शन दे देगा या फिर वो आपको एक कांस्टेंट एंटिटी दे देगा। इस चीज़ को मैंने लास्ट क्लास के लास्ट लेक्चर के अंदर काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन किया है। मैं यहाँ पर जल्दी जल्दी इस चीज़ को करा देता हूँ। मान लीजिए आपके पास कोई फंक्शन है y equal to x raise to the power n और आप इसको ऑपरेट कर रहे हो, आप इसका डिफ्रेंशिएशन निकाल रहे हो, तो आप इसको किस तरीके से लिखोगे, आप इसको लिखोगे dy by d x। उसके बाद इसके अंदर आप y की वैल्यू पुट कर दो, y की वैल्यू अभी क्या है, d of x की raise to the power n into में dx। तो ये चीज़ मैंने यहाँ पर लिखी हुई है। इस चीज़ के अंदर जो मेरा d by D x है वो मेरा क्या हो जाएगा, ये मेरा ऑपरेटर है। X raise to the power n मेरा क्या है, ये मेरा फंक्शन है। और जब मैं इसको यहाँ पर डिफ्रेंशिएट करूँगा तो मेरे पास निकल कर आएगा, पहले आप पावर को बाहर ले आइए, फिर पावर में से एक सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, निकल कर आएगा, क्या निकल कर आएगा, n into में x raise to the power n minus 1। मैंने आपको एक लेक्चर नंबर 2 के अंदर आपको बहुत सारे डिफ्रेंशिएशन के फॉर्मुलेज करा रखे हैं। मैंने हर एक फॉर्मूले के साथ आपको वहाँ पर कुछ ना कुछ एग्जाम्पल के साथ मैंने सारे फॉर्मुलेज करवा रखे हैं। जिन भी चीज़ की आपको ज़रूरत पड़ने वाली है, जिस डिफ्रेंशिएशन की आपको ज़रूरत पड़ेगी, मैंने वो वहाँ पर करवाया हुआ है। इंटीग्रेशन भी मैंने वहाँ पर करवाया हुआ है। मैंने आपको डिफ्रेंशिएशन की प्रॉपर्टीज़ भी कराई हुई है। तो lecture 2 से आप वो चीज़ प्लीज़ देख लीजिए, मैं आपको वो चीज़ दोबारा यहाँ पर नहीं करा रहा हूँ। आप lecture 2 के अंदर से सारे डिफ्रेंशिएशन के फॉर्मुलेज, सारे इंटीग्रेशन के फॉर्मुलेज को एक बार पढ़ कर आ जाइए। तो बात करते हैं कि मैंने x raise to the power n function के ऊपर मैंने इस ऑपरेटर को अप्लाई किया, मैंने d by d x operator को x raise to the power n के फंक्शन के ऊपर अप्लाई किया, तो मेरे पास निकल कर आ गया n into में x raise to the power n minus 1। तो बेसिकली मैंने इस फंक्शन के ऊपर अप्लाई किया और मेरे पास निकल कर क्या आ गया, मेरे पास एक नया फंक्शन निकल कर आ गया। और यही तो मेरी डेफिनेशन होती है, ऑपरेटर एक ऐसी एंटिटी है जिसको मैं ऑपरेट करता हूँ किसी फंक्शन के ऊपर, तो मेरे पास एक नया फंक्शन निकल कर आ जाता है, या फिर मेरे पास एक कांस्टेंट एंटिटी निकल कर आ जाएगी। अब देखते हैं कि कांस्टेंट एंटिटी कब निकल कर आती है। मान लीजिए आपका फंक्शन जो है वो क्या है, y equal to x है। तो जब आप x के ऊपर आप ऑपरेटर लगाओगे d by D x का, तो d by d x of x क्या होता है आपके पास, वो निकल कर आता है। यहाँ पर मेरा d by D x क्या है, ये जो है ये मेरा ऑपरेटर है। x मेरा क्या है, x जो है वो मेरा फंक्शन है। और 1 क्या निकल कर आ गया आपके पास, 1 आपके पास निकल कर आ गया कांस्टेंट एंटिटी। तो डेफिनेशन से आप समझ पा रहे हो कि operator is an entity that operates on a function and generates a new function और कांस्टेंट एंटिटी। आपके जो बेसिक ऑपरेटर होते हैं, जो प्लस माइनस डिवीजन मल्टीप्लिकेशन, ये आपके जो बेसिक ऑपरेटर हैं ये भी एक तरीके से ऑपरेटर ही हैं। उसी तरीके से डिफरेंशिएशन भी एक ऑपरेटर है, इंटीग्रेशन भी एक ऑपरेटर है, स्क्वायर रूट भी एक ऑपरेटर है, क्यूब रूट भी एक ऑपरेटर है। तो ये सभी चीज़ें क्या होती है, ऑपरेटर होती है। फिर मैंने लिखा कि quantum mechanics के अंदर operator is represented by cap. अगर आपके सामने लिखा हुआ है if a cap is equal to d by d x और आपके पास कोई फंक्शन गिवन है एक्स स्क्वायर, तो आप इसको लिख सकते हैं ए कैप इंटू में एफ एक्स। अगर आपके पास कहीं भी a cap into f x लिखा है और आपको ए कैप क्या गिवन हो, d by d x given हो, तो इसका मतलब ये है कि जो मेरा ए कैप है उसको मैं किसके रिप्लेस कर सकता हूँ, उसको मैं ऑपरेटर से सीधा रिप्लेस कर सकता हूँ। तो ऑपरेटर को जनरली हम लोग किसके ऊपर, किससे डिनोट करते हैं, हम लोग उसके ऊपर कैप लगाते हैं। एक बार उस ऑपरेटर के साथ आपने फंक्शन को जोड़ दिया तो आप वहाँ से कैप हटा लेंगे, लेकिन अगर आपने फंक्शन को वहाँ पे साथ में नहीं जोड़ा हुआ तो आप वहाँ पर क्या लगा के चलोगे, वहाँ पर आप कैप को लगा कर चलोगे।
फिर मैंने देखा कि जो मेरा ऑपरेटर होता है without a function is useless. अगर आपके पास कोई ऑपरेटर गिवन है और आपको फंक्शन कोई भी गिवन नहीं है तो आपका जो ऑपरेटर है वो क्या है, यूजलेस है। ये बात बेसिक ऑपरेटर के ऊपर भी अप्लाई होती है। अगर मैं आपके पेज के ऊपर खाली लिख के दे दूँ प्लस, तो क्या खाली प्लस का कोई सिग्निफिकेंस होता है? क्या मैं खाली मल्टीप्लाई करूँगा तो क्या खाली मल्टीप्लाई के साइन का कोई सिग्निफिकेंस होता है? क्या खाली डिवीजन में कोई सिग्निफिकेंस होता है? नहीं होता। लेकिन अगर मैं इस प्लस के साइड में लिख दूंगा 2 और 3, तो मेरा ये प्लस मुझे एक नया नंबर दे देगा। ये प्लस मुझे 2 प्लस 3 क्या दे देगा, 5 दे देगा। अगर मैंने इसके साइड में कुछ नंबर लिख दिए, साइड में कुछ नंबर लिख दिया, कॉन्स्टेंट नंबर लिख दिया, फंक्शन लिख दिया, तो इसकी कोई सिग्निफिकेंस होगी। अगर मैंने लिख दिया 2x plus 3x, तो आपके पास निकल कर आ जाएगा 5x। अगर वही बात मल्टीप्लिकेशन के लिए भी है, खाली मल्टीप्लिकेशन की कोई सिग्निफिकेंस नहीं होती। अगर मैं इसका कुछ नंबर जोड़ दूंगा या कोई फंक्शन को जोड़ दूंगा तो मल्टीप्लाई लगाने के बाद मुझे कोई नया फंक्शन या फिर नए नंबर्स निकलने को मिल जाएंगे। उसी तरीके से ऑपरेटर के साथ भी यही होता है। ऑपरेटर के टाइम पर भी अगर हमारा ऑपरेटर भी हमारा क्या होता है, यूजलेस होता है अगर आपको कोई फंक्शन ना दिया गया हो। मान लीजिए आपको कोई ऑपरेटर दिया गया हो a cap equal to d by d x और आपसे पूछ ले what is the value of this operator, तो आप ऑपरेटर की वैल्यू कैसे निकालते हैं? आप इस ऑपरेटर को किसी न किसी फंक्शन के ऊपर तो अप्लाई करोगे तभी तो आप उसकी वैल्यू निकालोगे। अगर आपको फंक्शन ही गिवन नहीं है तो आप कैसे कर लोगे उसको कैलकुलेट, आप कर ही नहीं पाओगे। इसीलिए मैं आपसे बोल रहा हूँ कि operator without a function is useless. उसके बाद हमने बात की थी कुछ बेसिक प्रॉपर्टीज़ की। आखिर ऑपरेटर की बेसिक प्रॉपर्टीज़ क्या होती है। हमने 4 प्रॉपर्टीज़ अभी तक पढ़ चुके हैं। lecture 2 के अंदर मैं बात कर रहा हूँ, वहाँ पर हम 4 प्रॉपर्टीज़ को पढ़ चुके हैं, इसलिए मैं आपको यहाँ पर वो प्रॉपर्टीज़ को जल्दी जल्दी करा रहा हूँ। तो मेरी पहली प्रॉपर्टीज़ थी वो क्या थी? पहली प्रॉपर्टी मेरी ये थी कि operator is directional in nature. अगर आपको कहीं भी लिखा मिल जाए differentiate x raise to the power n with respect to x, अब differentiate with respect to x अपने आप में क्या है, एक ऑपरेटर है। इसको आप किससे नोट करते हो? इसको आप डिनोट करते हो डी बाय डी एक्स। इसका मतलब क्या है, differentiate with respect to x. Function आपको क्या गिवन है? फंक्शन आपको गिवन है x raise to the power n। ये आपका क्या है, फंक्शन गिवन है। तो आप ऑपरेटर को फंक्शन के लेफ्ट साइड से लगाओगे, आप फंक्शन को, आप ऑपरेटर को, आप ऑपरेटर को फंक्शन के लेफ्ट साइड से लगाओगे, आप ऑपरेटर को फंक्शन के लेफ्ट साइड से लगाओगे। फ्रॉम the viewers point, जहाँ से हम लोग देख रहे हैं, जहाँ से आप देख रहे हो, वहाँ से आप ऑपरेटर को फंक्शन के लेफ्ट साइड से लगाओगे। अगर आप d by d x of x raise to the power n लिखते हो तो ये मेरा क्या है, ये मेरा ठीक है। लेकिन अगर आपने ऑपरेटर को फंक्शन के राइट साइड में लिख दिया तो ये चीज़ मेरी क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी। गलत अब कैसे हो जाती है वो भी आप देख लेते हैं। अगर आपको पता है कि आप डिफ्रेंशिएट करोगे x raise to power n को तो क्या निकल कर आएगा, आपके पास निकल कर आएगा n into में x raise to the power n minus 1। तो क्या अगर आप ऑपरेटर को राइट साइड में लगाओगे तो क्या आपके पास निकल कर आएगा n into में x raise to the power n minus 1? ये तो नहीं निकल कर आएगा। इसका मतलब जो आपके ऑपरेटर्स होते हैं वो डायरेक्शनल इन नेचर होते हैं। ऑपरेटर्स को आप हमेशा फंक्शन के लेफ्ट साइड से ही ऑपरेट करने वाले हो, आपको ऑपरेटर को फंक्शन के राइट साइड के अंदर नहीं लिखना। ये मैं आपको बोल रहा हूँ from viewers point of view, जहाँ से आप लोग देख रहे हो स्क्रीन को वहाँ से मैं आपको बोल रहा हूँ कि ऑपरेटर जनरली कहाँ होते हैं, लेफ्ट साइड की तरफ ही अप्लाई होते हैं। उसके बाद मैंने लिखा Nth power of operator means operator is applied और ऑपरेटेड n time. अगर आपके पास कहीं लिखा मिल जाए जहाँ पर आपको मिले कि कोई सी भी ऑपरेटर का एन टाइम या फिर मैं बात करूँ 2 टाइम्स हो रहा है किसी फंक्शन के ऊपर, तो इसका मतलब ये होता है कि आपको उस ऑपरेटर को दो बार अप्लाई करना है। पहले आप उस ऑपरेटर को फंक्शन के ऊपर अप्लाई कीजिए, जो आपके पास रिजल्ट निकल कर आया उस रिजल्ट के ऊपर आप उस ऑपरेटर को दोबारा से अप्लाई कीजिए, ना कि आपको वहाँ पर ऑपरेटर का स्क्वायर करके फंक्शन पे अप्लाई नहीं करना। आपको पहले एक ऑपरेटर का अप्लाई करना है, फिर दूसरे ऑपरेटर का अप्लाई करना है। मैं फिर से बोल रहा हूँ, आपको ऑपरेटर का स्क्वायर करके अप्लाई फंक्शन के ऊपर नहीं करना, आपको पहले एक ऑपरेटर को अप्लाई करना है, जो रिजल्ट आया उसके ऊपर फिर से ऑपरेटर को अप्लाई करना है। तो यहाँ पर आप एक एग्जांपल से इस चीज़ को समझ सकते हैं। मान लीजिए आपके पास कोई ऑपरेटर गिवन है x plus d by d x, ये आपके पास कोई ऑपरेटर गिवन है जो कि है x plus d by d x। आपको निकालना है ऑपरेटर का स्क्वायर इंटू में fx। तो आप इसको किस तरीके से लिखोगे? अब मैंने कहा कि ऑपरेटर का स्क्वायर का मतलब क्या, आपको ऑपरेटर को दो बार लगाना है। तो आप सबसे पहले तो ऑपरेटर को ऐसे दो बार लिख लीजिए, फिर आप क्या लिखोगे, किसी फंक्शन के ऊपर ऑपरेटर को लगाओगे, क्योंकि बिना फंक्शन के तो ऑपरेटर कुछ होता ही नहीं है। चलिए आप यहाँ पर fx को यहाँ पर लिखा हुआ है, तो मैंने यहाँ पर इस ऑपरेटर को दो टाइम लिख दिया। पहले आप इस चीज़ को सॉल्व करोगे, आप जब इसको fx के ऊपर ये ऑपरेटर लगा दोगे, जो आपके पास रिजल्ट निकल कर आएगा उसके बाद आप इस ऑपरेटर को इस पूरे रिजल्ट के ऊपर लगा देना, ना कि आपको ऑपरेटर को स्क्वायर पहले नहीं करना है, जैसे कि मैंने सेकंड केस के अंदर यहाँ पर किया हुआ है। मैंने क्या लिखा हुआ है यहाँ पर, ऑपरेटर का स्क्वायर इंटू में fx। तो मैंने यहाँ पर जो ऑपरेटर है मैंने यहाँ पर इसका स्क्वायर लिख दिया और फिर मैंने इस ऑपरेटर के स्क्वायर को एक्सपेंड कर दिया। That means मैंने यहाँ पर पहले ऑपरेटर का स्क्वायर किया, उसके बाद मैं इसको इस फंक्शन के ऊपर अप्लाई करने वाला हूँ। ऐसा मुझे नहीं करना। अगर आपको कहीं भी ऑपरेटर का एन टाइम दिया गया है that means आपको ऑपरेटर को एन टाइम ऑपरेट करना है। अगर आपको ऑपरेटर का स्क्वायर दिया गया है तो आपको ऑपरेटर को दो टाइम अप्लाई करना है। ऑपरेटर का क्यूब दिया गया है तो ऑपरेटर को तीन टाइम अप्लाई करना है, ना कि आप पहले ऑपरेटर का क्यूब करके उसके बाद फंक्शन के ऊपर अप्लाई कीजिए। तो ये आप बेसिस एग्जांपल है, मैंने इस चीज़ को बहुत अच्छे से इलेबोरेट किया है lecture number 2 of quantum chemistry में, वहाँ पर जाके इस चीज़ को अच्छे से देख सकते हो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे फिर हमने बात की थी कि operator in quantum mechanics are generally linear in nature. Generally नहीं, quantum mechanics के अंदर जितने भी आपके पास ऑपरेटर होते हैं वो सब क्या होते हैं, वो सब लीनियर इन नेचर होते हैं। अब बात करते हैं कि आखिर लीनियर चीज़ क्या होती है, लीनियर होने की प्रॉपर्टी क्या होती है। तो लीनियर होने की हमारे पास दो प्रॉपर्टी होती है। पहली प्रॉपर्टी ये होती है कि अगर आप ऑपरेटर किसी दो फंक्शन के सम के ऊपर लगाओ, मान लीजिए आपके पास एफ भी एक फंक्शन है और जी भी एक फंक्शन है, और आप इसके सम के ऊपर किसी ऑपरेटर को अप्लाई कर लीजिए। मान लीजिए आपके पास कोई दो फंक्शन है, एफ भी आपके पास कोई फंक्शन है और जी भी आपके पास कोई फंक्शन है, और इन दोनों फंक्शन को सम के ऊपर आप किसी ऑपरेटर को अप्लाई कर रहे हो, तो जो रिजल्ट यहाँ से निकल कर आएगा, मान लीजिए यहाँ से जो मेरा रिजल्ट निकल कर आ रहा है वो क्या निकल कर आ रहा है, बी निकल कर आ रहा है। और लीनियरिटी की प्रॉपर्टी ये होती है कि आप पहले फंक्शन का सम करके उसके ऊपर ऑपरेटर से लगा दो, या फिर दोनों के ऊपर अलग अलग ऑपरेटर लगा के उसको सम कर दो, आपके पास रिजल्ट सेम आने वाला है। या तो आप इन दोनों फंक्शन को सम करके उसके ऊपर ऑपरेटर लगाओ, या फिर इनके ऊपर अलग अलग ऑपरेटर लगा के बाद में सम कर दो। अगर मेरा रिजल्ट सेम आ रहा है that means ये जो मेरा ऑपरेटर है वो क्या है, लीनियर ऑपरेटर है। quantum mechanics के अंदर आपको सारे के सारे जो ऑपरेटर होते हैं वो कैसे देखने को मिलेंगे, वो सभी के सभी लीनियर होते हैं।
आप दोबारा देखिए मैं यहाँ पर क्या बोल रहा हूँ, मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ अगर आपके पास कोई दो फंक्शन गिवन है, f और g आपके पास दो फंक्शन गिवन है, तो लीनियरिटी ये होती है कि आप पहले उन दोनों फंक्शन को ऐड कर दो, उसके बाद उसके ऊपर ऑपरेटर को लगाओ, या फिर पहले एक फंक्शन के ऊपर ऑपरेटर लगाओ फिर दूसरे के ऊपर ऑपरेटर लगाओ और बाद में उनको सम कर दो। अगर आपका रिजल्ट सेम आ गया that means जो आपका ऑपरेटर है वो क्या है, लीनियर ऑपरेटर है। मान लीजिए आपके पास कोई दो फंक्शन गिवन है, f equal to 2x, f equal to 2x square और आपके पास g equal to क्या गिवन है, x square, जैसे कि मैंने यहाँ पर एग्जांपल लिया गया है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर ऑपरेटर ले रहा हूँ d by d x। तो मैं सबसे पहले ऑपरेटर को अप्लाई कर रहा हूँ दोनों के सम के ऊपर। तो मैंने क्या किया, मैंने पहले इन दोनों फंक्शन को सम किया, x square plus 2x square क्या हो गया, 3x square. That means मैंने पहले दोनों फंक्शन का सम कर दिया। सम करने के बाद मैं इस ऑपरेटर को इसके ऊपर अप्लाई कर रहा हूँ। तो आपको पता है कि सबसे पहले तो मेरा 3 बाहर आ जाएगा, एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन क्या हो गया, 2x हो गया। तो रिजल्ट मेरे पास निकल कर क्या आया, 6x निकल कर आ गया। अब मैं क्या कर रहा हूँ, अब मैं इन दोनों फंक्शन को सम करने की बजाय मैं एक बार इसके ऊपर ऑपरेटर को लगा देता हूँ, एक बार इसके ऊपर ऑपरेटर को लगा देता हूँ, उसके बाद दोनों को क्या कर दूंगा, सम कर दूंगा। अगर मेरे पास रिजल्ट सेम निकल कर आ गया that means जो आपको ऑपरेटर गिवन है वो क्या है, वो लीनियरिटी को फॉलो कर रहा है। तो चलिए देखते हैं क्या होगा। तो सबसे पहले मैंने इस एक्स स्क्वायर के ऊपर डी एक्स लगा, d by D x लगाया, उसके बाद मैंने 2x square के ऊपर d by D x लगाया। एक्स स्क्वायर के ऊपर लगाऊँ तो मेरा क्या निकल कर आ जाएगा, निकल कर आएगा 2x, और 2x square पर लगाऊँ तो मेरे पास निकल कर आएगा 4x। Differentiation के फॉर्मुलेज मैंने आपको करवा रखे हैं, कैसे मैं यहाँ पर डायरेक्ट लिख रहा हूँ, आप प्लीज़ लेक्चर नंबर 2 देख लेना जहाँ पर मैंने डिफ्रेंशिएशन के सारे फॉर्मुलेज करवा रखे हैं। तो 2x plus 4x मेरे पास क्या हो जाएगा, ये निकल कर आ जाएगा 6x। तो आपने देखा यहाँ पर मैंने पहले दोनों फंक्शन को ऐड किया फिर ऑपरेटर को अप्लाई किया, या फिर मैंने ऑपरेटर को अलग अलग फंक्शन के ऊपर अप्लाई करने के बाद ऐड कर दिया। रिजल्ट आपके पास निकल कर क्या आया, सेम निकल कर आया। इसको बोलते हैं कि आपका ऑपरेटर लीनियरिटी को फॉलो कर रहा है। दूसरा, आपके पास लीनियरिटी होने की दो कंडीशन होती है। पहली कंडीशन तो आपको देख ली, दूसरी कंडीशन ये होती है कि अगर आप ऑपरेटर को किसी फंक्शन के ऊपर लगा रहे हो और उनके बीच में कोई कांस्टेंट आया हुआ है, तो ये ऑपरेटर लीनियर ऑपरेटर वो ऑपरेटर होता है जो उस कांस्टेंट को बाहर निकालने की टेंडेंसी रखता हो। लीनियर ऑपरेटर वो ऑपरेटर होता है कि ऑपरेटर और फंक्शन के बीच में अगर कोई कांस्टेंट हो तो उस कांस्टेंट को बाहर निकालने की टेंडेंसी रखता हो। चलिए इस चीज़ को भी हम लोग देख लेते हैं। मान लीजिए आपके पास कोई फंक्शन है 3x square, तो यहाँ पर आप देखिए आपके पास जो d by D x है ये क्या है, ये बेसिकली एक ऑपरेटर है, और 3x square के अंदर x square आपके पास क्या है, ये एक फंक्शन है। हालांकि 3x square भी एक फंक्शन है, लेकिन 3 यहाँ पर क्या हो जाएगा, 3 जो है वो क्या है, कांस्टेंट है। तो यहाँ पर क्या चीज़ हो रही है, यहाँ पर हो रही है कि आपके पास एक ऑपरेटर है, ऑपरेटर और फंक्शन के बीच में आपके पास क्या है, कांस्टेंट है। तो क्या आप डिफ्रेंशिएशन करते वक्त कांस्टेंट को बाहर निकाल सकते हो? जी हाँ, मैं कांस्टेंट को डिफ्रेंशिएशन करते वक्त बाहर निकाल सकता हूँ। तो आप यहाँ पर 3 को बाहर निकाल सकते हो। अगर मेरे कोई भी ऑपरेटर कांस्टेंट को बाहर निकालने की टेंडेंसी रखता है तो मेरे पास वो ऑपरेटर क्या हो जाएगा, ये ऑपरेटर मेरे पास क्या हो जाएगा, लीनियर ऑपरेटर हो जाएगा। That means जो आपके पास फर्स्ट डेरिवेटिव होता है, डिफरेंशिएशन जो आपके पास ऑपरेटर होता है वो मेरे पास क्या है, वो मेरे पास लीनियर ऑपरेटर है। इसका मतलब quantum mechanics के अंदर आपको डिफरेंशिएशन का ऑपरेटर देखने को मिल सकता है, क्योंकि वो क्या होता है, वो लीनियर होता है। तो अब आप बोलोगे कि सर सारे ऑपरेटर मेरे पास लीनियर होते हैं, ऐसा नहीं होता, सारे ऑपरेटर लीनियर नहीं होते। तो चलिए देखते हैं कि कौन कौन से ऑपरेटर हमारे पास लीनियर नहीं होते। मान लीजिए आपके पास कोई ऑपरेटर है स्क्वायर का, आपके पास कोई ऑपरेटर है स्क्वायर का, एक ऐसा ऑपरेटर है आपके पास जो क्या करेगा, जो चीज़ों को स्क्वायर कर देगा। आपको दो फंक्शन गिवन है, फंक्शन मान लीजिए आपके पास क्या गिवन है, फंक्शन आपको गिवन है 2 और एक आपके पास 3 गिवन है। मैं यहाँ पर कांस्टेंट फंक्शन ले रहा हूँ, आप इसके ऊपर भी ऑपरेटर को अप्लाई करके देख सकती है। तो सबसे पहले मैंने फंक्शन लिया, एफ को मैंने 2 ले लिया और जी को मैंने क्या ले लिया, 3 ले लिया। आपको स्क्वायर फंक्शन को लगाना है। तो सबसे पहले आप ऑपरेटर किसके ऊपर लगा के देखो, एफ प्लस जी के ऊपर लगा के देखो। ये मेरे पास क्या हो जाएगा, ऑपरेटर ऑफ 2 प्लस 3 क्या हो गया, 5। इसका स्क्वायर करोगे तो क्या निकल कर आएगा, 25। तो इस केस के अंदर मैंने पहले दोनों फंक्शन का सम किया, दोनों कांस्टेंट फंक्शन का सम किया, उसके बाद मैंने ऑपरेटर को उसके ऊपर अप्लाई कर दिया। अब देखते हैं कि हम इसके ऊपर अलग लगाएंगे तो किस तरीके से आएगा। तो सबसे पहले ऑपरेटर को अप्लाई करो एफ के ऊपर, फिर आप ऑपरेटर को अप्लाई करना जी के ऊपर। एफ तो मेरा क्या है, 2 है, 2 का स्क्वायर क्या निकल कर आ जाएगा, 4 निकल कर आ जाएगा। जी तो मेरा क्या है, 3 है, 3 का स्क्वायर क्या निकल कर आएगा आपके पास, 9 निकल कर आएगा। तो 4 प्लस 9 निकल कर आता है 13। तो देख रहे हो आप कैसे, आप पहले अगर आपने फंक्शन का सम किया और उसके ऊपर आपने स्क्वायर को ऑपरेटर को यूज़ किया तो आपके पास रिजल्ट अलग निकल कर आ रहा है। अगर आपने उस स्क्वायर ऑपरेटर को अलग अलग फंक्शन के ऊपर लगाकर बाद में सम किया तो आपके पास चीज़ अलग निकल कर आ रही है। That means square operator आपके पास लीनियर ऑपरेटर नहीं होता। अगर स्क्वायर ऑपरेटर मेरा लीनियर ऑपरेटर नहीं है तो उसको quantum mechanics के अंदर हम यूज़ नहीं करेंगे। उसी तरीके से मेरा जो स्क्वायर रूट ऑपरेटर होता है वो भी मेरा लीनियर ऑपरेटर नहीं होता। अगर स्क्वायर रूट मेरा लीनियर ऑपरेटर नहीं होता तो स्क्वायर रूट ऑपरेटर आपको लीनियर quantum mechanics के अंदर देखने को नहीं मिलेगा। अब मैं आपको बोल रहा हूँ कि आपके पास लीनियर ऑपरेटर कौन कौन से होते हैं। डिफरेंशिएशन लीनियर ऑपरेटर होता है, इंटीग्रेशन लीनियर ऑपरेटर होता है। That means आपको quantum mechanics के अंदर डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन के ऑपरेटर देखने को मिलने वाले हैं। अगर आपको डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन देखने को मिलने वाले हैं तो क्यों ना आप इनके फॉर्मूलेज को पहले ही याद कर लो। इस चीज़ के लिए मैंने lecture 2 के अंदर आपको सारे फॉर्मूलेज डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन के करवाए हुए हैं। आप lecture 2 देख लीजिए जहाँ पर मैंने आपको सारे फॉर्मूलेज करवा रखे हैं इंटीग्रेशन के और डिफरेंशिएशन के। उसके बाद हमने बात की थी कि to every observable in classical mechanics there correspond a operator in quantum mechanics. Classical mechanics के पास हमारे पास जितने भी ऑब्जर्वेबल्स होते हैं, हमारे पास पोजीशन होता है, हमारे पास मोमेंटम होता है, एंगुलर मोमेंटम होता है, काइनेटिक एनर्जी होती है, पोटेंशियल एनर्जी होती है, उन सभी ऑब्जर्वेबल्स के लिए classical mechanics के अंदर तो फॉर्मुलेज थे। quantum mechanics के अंदर क्या है? quantum mechanics के अंदर उन सभी ऑब्जर्वेबल के कोरस्पॉन्डिंग हमारे पास क्या है, हमारे पास ऑपरेटर है। हमारे पास अगर हमें पोजीशन कैलकुलेट करनी है तो पोजीशन के लिए हमारे पास कोई ऑपरेटर है। अगर हमें मोमेंटम निकालना है तो मोमेंटम की कोरस्पॉन्डिंग में हमारे पास एक ऑपरेटर है। अगर हमें काइनेटिक एनर्जी निकालनी है तो उसके कोरस्पॉन्डिंग में हमारे पास एक ऑपरेटर है। तो देखते हैं कि आखिर हमारे पास ऑपरेटर कौन कौन से हैं और इन ऑपरेटर को आपको डायरेक्टली याद होना चाहिए। आप classical mechanics के अंदर भी तो फॉर्मुलेज को याद करते हो, तो quantum mechanics के अंदर भी आप लोगों को ऑपरेटर उसी वे में याद होने चाहिए। तो देखते हैं आखिर हमारे ये ऑपरेटर क्या क्या है और किस तरीके से हम लोग इन ऑपरेटर को ऑपरेट करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं पोजीशन की। तो पोजीशन मेरी एक्स डायरेक्शन के अंदर भी वेरी कर सकती है, वाई में भी कर सकती है और जेड में भी कर सकती है। पूरे मैं यहाँ पर 3D के अंदर ले रहा हूँ। अगर मैं बात करता हूँ एक्स डायरेक्शन की तो उसके लिए जो मेरे पास ऑपरेटर होता है वो क्या होता है, एक्स कैप। वाई के लिए क्या होगा, वाई कैप। जेड के लिए क्या होगा, जेड कैप। इसका बहुत सिंपल सा ऑपरेशन है मल्टीप्लिकेशन। जब हम इन ऑपरेटर को ऑपरेट करेंगे आप इन ऑपरेशन को समझ जाओगे सिंपल मल्टीप्लिकेशन का मतलब क्या है। अभी के लिए आप इस टेबल को बस याद कर लेना कि अगर मैं बात कर रहा हूँ पोजीशन ऑपरेटर की तो एक्स डायरेक्शन में एक्स कैप है, वाई डायरेक्शन में वाई कैप है, जेड डायरेक्शन में जेड कैप है। अगर आप बात करोगे यहाँ पर 3D की तो 3D में क्या हो जाएगा, X direction plus Y direction plus Z direction. तो तीनों डायरेक्शन के आप ऑपरेटर को क्या कर लो, ऐड कर लो, यानी कि X cap plus Y cap plus Z cap. अब बात करते हैं मोमेंटम की। तो मोमेंटम को आप डिनोट करते हैं पी एक्स से। पी एक्स हमारा एक्स डायरेक्शन में हो गया, पी वाई वाई डायरेक्शन में हो गया, पी जेड जेड डायरेक्शन में हो गया। तो चलिए देखते हैं इनके कोरस्पॉन्डिंग आपको कौन से ऑपरेटर गिवन है। जो आपके पास मोमेंटम इन एक्स डायरेक्शन के कोरस्पॉन्डिंग जो आपको ऑपरेटर गिवन है वो है पी एक्स का कैप। जैसे मैंने ऑपरेटर आया मैंने यहाँ पर क्या लगा दिया, कैप लगा दिया। ऑपरेटर को आप कैप से डिनोट करोगे। जब तक आप ऑपरेटर के साथ फंक्शन को नहीं लगा देते तब तक आप कैप को वहाँ से नहीं हटाओगे। इस चीज़ को याद रखना। जब तक आप ऑपरेटर को फंक्शन के ऊपर अप्लाई, फंक्शन को जब तक आप ऑपरेटर के बिल्कुल पास नहीं कर देते तब तक आप वहाँ से कैप को नहीं हटा सकते। तो मेरा मोमेंटम क्या होता है इस डायरेक्शन के अंदर, मेरा ऑपरेटर क्या होगा, माइनस आयोटा एच का del by del x. Y के अंदर माइनस आयोटा एच का del by del y, minus y Z direction के अंदर आपका क्या हो जाएगा, जेड लिखा हुआ है यहाँ पर मैंने, जेड के अंदर जो है वो क्या हो जाएगा, minus iota h cut del by z del z। एक डायरेक्शन के अंदर याद करो, बाकी सब में तो सेम ही है। एक के अंदर याद कर लो, बाकी सब के अंदर तो सेम ही है। अगर आपको तीनों के अंदर निकालना है तो P x cap plus P y cap plus P z cap, आप इन तीनों को यहाँ पर ऐड कर लेना, minus iota h cut del by del x plus में minus iota h cut del by del y plus में minus iota h cut del by del z। तो ये मेरा क्या निकल कर आ गया, पूरा मेरे पास मोमेंटम निकल कर आ गया, एक्स के अंदर भी, वाई के अंदर भी और जेड के अंदर भी। अब देखते हैं कि आखिर इसका ऑपरेशन क्या होता है। तो सबसे पहले तो आपको डिफ्रेंशिएट करना है with respect to x। Del by del x से आप समझ पा रहे हो कि आपको क्या करना है, आपको डिफ्रेंशिएट करना है with respect to del x, क्योंकि आप फंक्शन को कहाँ लगाओगे, ऑपरेटर के राइट साइड में। यहाँ पर आप फंक्शन को लिखोगे तो पहले तो आपको इस फंक्शन को डिफ्रेंशिएट करना है with del by del x, x के रिस्पेक्ट में आपको इसको डिफ्रेंशिएट करना है। उसके बाद आपको मल्टीप्लाई करना है माइनस आयोटा एच कट से। ध्यान से देखिए आप मोमेंटम के ऑपरेटर को ऑपरेट करते हुए आपको क्या करना है, सबसे पहले डिफ्रेंशिएट करना है एक्स के रिस्पेक्ट में, उसके बाद आपको मल्टीप्लाई करना है माइनस आयोटा एच कट के साथ। तो ये इसका ऑपरेशन होता है मोमेंटम का। अब बात करते हैं काइनेटिक एनर्जी के ऑपरेटर की। तो के एक्स के डायरेक्शन के अंदर मेरे पास क्या हो जाएगा, के एक्स कैप, वाई के डायरेक्शन के अंदर के वाई कैप और जेड में के जेड कैप। इसका ऑपरेटर आपके पास होता है minus h cut square by 2m del square by del x square. Y के डायरेक्शन के अंदर minus h cut square by 2m del square by del y square. Z direction के अंदर minus h cut square by 2m del square by del z square. तो आपको इन ऑपरेटर को डायरेक्टली याद करना है। अगर आप 3D के अंदर निकालोगे तो तीनों ऑपरेटर को आप क्या कर सकते हो, ऐड कर सकते हो।
पोटेंशियल एनर्जी का ऑपरेटर क्या होता है, एक्स डायरेक्शन के अंदर आपका सिंपली we x होता है, वाई के अंदर क्या होता है वी वाई होता है, और वी जेड के अंदर क्या होता है वी जेड होता है। पोटेंशियल एनर्जी के ऑपरेटर का जो ऑपरेशन होता है वो सिंपली क्या होता है, मल्टीप्लिकेशन होता है। पोजीशन वाला जो आपका ऑपरेटर है उसका ऑपरेशन किस तरीके से करते हो, सिंपली क्या करते हो, मल्टीप्लिकेशन करते हो। जो आपका मोमेंटम है उसका ऑपरेशन कैसे करते हो आप, सबसे पहले तो आप फंक्शन को डिफरेंशिएट करोगे एक्स के रिस्पेक्ट में, उसके बाद उसको मल्टीप्लाई कर दोगे माइनस आयोटा एच कट के साथ। अब बात करते हैं काइनेटिक एनर्जी का जो आपका ऑपरेटर होता है उसको आप किस तरीके से ऑपरेट करोगे, कैसे उसका ऑपरेशन होता है। तो सबसे पहले तो आप फंक्शन को डबल डिफरेंशिएट कर दोगे एक्स के रिस्पेक्ट में, del square by del x square जो मैं बोल रहा हूँ, मतलब क्या है उसका मतलब है आप उसको डबल डिफरेंशिएट करोगे एक्स के रिस्पेक्ट में, उसके बाद आप उसको मल्टीप्लाई कर दोगे minus h cut square by 2m। तो काइनेटिक एनर्जी का जो आपका ऑपरेटर है उसका ऑपरेशन होता है कि आपको सबसे पहले डबल डिफरेंशिएट करना है एक्स के रिस्पेक्ट में, उसके बाद आपको मल्टीप्लाई करना है minus h cut square by 2m के साथ। ये मैं बात कर रहा हूँ potential energy in x direction. उसी तरीके से वाई में भी कर सकते हो, उसी तरीके से जेड में भी कर सकते हो। अगर आप 3D की बात कर रहे हो तो तीनों डायरेक्शन के अंदर आपको क्या कर देना है, ऐड कर देना है। तो चलिए 3D के लिए देख लेते हैं आप किस तरीके से ऐड करोगे। मैंने यहाँ पर मोमेंटम लिखा हुआ है 3D के अंदर p x cap plus p y cap plus p z cap, तो मैंने तीनों टर्म को यहाँ पर ऐड कर दिया। उसके बाद आपका माइनस आयोटा एच मैंने कॉमन ले लिया, बच क्या गया del del by del x, del by del y plus del by del z। इनको मैं क्या बोल सकता हूँ, इसको मैं डेल बोल सकता हूँ। ये उल्टा डेल्टा होता है, इसको आप क्या बोल सकते हो, डेल बोल सकते हो। तो बेसिकली अगर आप मोमेंटम का ऑपरेटर लिखना चाहो 3D के अंदर तो आप लिख सकते हो माइनस आयोटा एच कट उल्टा डेल, इसको आप डेल बोलते हो। अगर मेरे मोमेंटम का ऑपरेटर मैं लिखना चाहता हूँ 3D के अंदर तो आप लिख सकते हो minus iota h cut del. अगर मैं बात करता हूँ काइनेटिक एनर्जी 3D के अंदर, तो 3D के अंदर करते हुए आपको क्या करना है, k x cap plus k y cap plus k z cap. यहाँ पर मैंने तीनों चीज़ों को ऐड कर दिया, minus h cut square by 2m को मैंने कॉमन निकाल लिया और फिर आपके पास क्या निकल कर आ गया, आपके पास निकल कर आ गया del square by del x square plus del square by del y square plus del square by del z square. आप इसको लिख सकते हो डेल का स्क्वायर। तो पोटेंशियल एनर्जी का अगर आपको 3D के अंदर लिखना है तो आप उसके लिए ये याद कर लो minus h cut square by 2m del square, और आपको पोटेंशियल एनर्जी के लिए याद करना है तो क्या याद करना है आपको, minus h cut square by del square. अब क्या आपको सारे ऑपरेटर अलग अलग याद करने हैं? जी नहीं, आपको सारे ऑपरेटर अलग अलग याद नहीं करने हैं, आपको सिर्फ एक ही याद करना है, बाकी सारे आपके वहीं से डिराइव हो जाएंगे। मैंने बात की पोजीशन की, तो एक्स के अंदर क्या होता है एक्स कैप, वाई के अंदर वाई कैप, जेड के अंदर जेड कैप, तो ये तो आपको याद हो ही गया। पोटेंशियल एनर्जी की बात करते हैं, पोटेंशियल एनर्जी क्या होता है, we x के अंदर we x cap, V Y के अंदर V Y cap, V Z के अंदर वी जेड कैप। तो ये चीज़ें आपको याद हो गई। आपको मोमेंटम का ऑपरेटर यहाँ पर याद करना पड़ेगा, वो क्या होता है, माइनस आयोटा एच का डेल बाय डेल एक्स। एक डायरेक्शन के अंदर याद कर लो, डी वाई में क्या हो जाएगा, माइनस आयोटा एच का del by del y, z के अंदर क्या हो जाएगा, माइनस आयोटा एच का डेल बाय डेल जेड। आप एक के अंदर याद कर लो, बाकी तीनों में तो सेम है ही। तो अगर आपको मोमेंटम का ऑपरेटर याद है, अगर आपको पता है कि जो आपका पी एक्स होता है वो क्या होता है, minus iota h cut del by del x, तो यहाँ से आप काइनेटिक एनर्जी का भी डिराइव कर सकते हो। कैसे डिराइव कर सकते हो? काइनेटिक एनर्जी आपकी क्या होती है, काइनेटिक एनर्जी तो आपकी होती है p square by 2m। ये आपका फॉर्मूला होता है, ये आपने classical mechanics के अंदर देखा हुआ है। तो फॉर्मूले को मैं यहाँ पर अप्लाई कर सकता हूँ। पोटेंशियल एनर्जी का ऑपरेटर यहाँ पे लगा दो, minus iota h cut del by del x का Del by del x का आपको यहाँ पर स्क्वायर करना है, आपने स्क्वायर कर दिया डिवाइडेड बाय 2m। इसका जब मैं स्क्वायर करूँगा तो मैं कैसे लिखूंगा, इसको मैं लिखूंगा माइनस का मेरा माइनस जो है वो प्लस हो जाएगा जब मैं स्क्वायर करूँगा तो आयोटा का क्या हो गया, आयोटा स्क्वायर हो गया, एच कट का क्या हो गया, एच कट का स्क्वायर हो गया, और del square by del x square और डिवाइडेड बाय मेरा क्या था 2m मेरा था ही। अब आयोटा स्क्वायर मेरा क्या होता है, आयोटा स्क्वायर मेरा होता है -1, तो ये निकल कर आ गया minus h cut square upon में 2m del square by del x square. तो बेसिकली आपको सिर्फ मोमेंटम का ऑपरेटर याद करना है, वहाँ से आप काइनेटिक एनर्जी का ऑपरेटर भी याद डिराइव कर सकते हो। तो अभी तक हमने बात की बेसिकली चार ऑपरेटर की, हमने बात की पोजीशन के ऑपरेटर की, हमने बात की पोटेंशियल एनर्जी के ऑपरेटर की, हमने बात की मोमेंटम के ऑपरेटर की, हमने बात की काइनेटिक एनर्जी के ऑपरेटर की। अब बात करते हैं हैमिल्टोनियन ऑपरेटर। बेसिकली जो टोटल एनर्जी हमारी होती है उसके ऑपरेटर को हम क्या बोलते हैं, हैमिल्टोनियन बोलते हैं। टोटल एनर्जी के ऑपरेटर को हम क्या बोलते हैं, हैमिल्टोनियन बोलते हैं। टोटल एनर्जी आपकी क्या हो जाएगी, टोटल एनर्जी आपकी हो जाएगी sum of kinetic energy plus potential energy. तो मैं क्या लिख दूंगा एच कैप को, minus h cut square by 2m into में डेल स्क्वायर। डेल आपका यहाँ पर क्या था, यहाँ पर आपका डेल था del square by del x square plus में del square by del y square plus में del square by del z square. ये आपका क्या था, डेल का स्क्वायर था। उसके बाद आपको क्या करना है, पोटेंशियल एनर्जी के यहाँ पर ऐड करना है। अगर आप यहाँ पर इसकी वैल्यू लिखना चाहते हो तो यहाँ पर इसकी वैल्यू क्या हो जाती है, इसकी वैल्यू आपकी हो जाएगी v x plus v y plus v z। तो बेसिकली हैमिल्टोनियन ऑपरेटर की वैल्यू हो गई minus h cut square by 2m del का स्क्वायर प्लस में potential energy in three direction, वो क्या हो जाएगी v x cap plus v y cap plus v z cap. तो अभी तक हम लोगों ने पांच ऑपरेटर की बात की, हमने पोजीशन की बात की, हमने मोमेंटम की बात की, हमने काइनेटिक एनर्जी की बात की, हमने पोटेंशियल एनर्जी की बात की और हमने टोटल एनर्जी की बात की। टोटल एनर्जी के ऑपरेटर को हम क्या बोलते हैं, हैमिल्टोनियन ऑपरेटर उसको हम बोलते हैं। अगर मुझे हैमिल्टोनियन ऑपरेटर एक डायरेक्शन के अंदर लिखना है तो मैं काइनेटिक एनर्जी भी क्या ले लूँगा, एक डायरेक्शन के अंदर ले लूँगा, और पोटेंशियल एनर्जी भी मैं क्या ले लूँगा, एक डायरेक्शन के अंदर ले लूँगा। तो बेसिकली हमने अब तक इतनी बात की थी जहाँ पर हम लोग बात कर रहे थे ऑपरेटर्स की। अब मैं बात करता हूँ कि हम लोगों ने अभी तक क्या क्या पढ़ा है। हमने जितना अभी तक पढ़ा है, हमने देखा था कि आखिर हमें quantum mechanics की ज़रूरत क्यों पड़ी, classical मैकेनिक्स हम लोग यहाँ पर क्यों नहीं लगा सकते। फिर हम लोगों ने ऑपरेटर की प्रॉपर्टीज़ देखी, हमने देखा कि जो ऑपरेटर होते हैं हमारे क्या होते हैं, वो तो हमारे डायरेक्शनल ऑपरेटर होते हैं। ऑपरेटर विदाउट फंक्शन क्या होते हैं, यूजलेस होता है। ऑपरेटर को एंड टाइम, अगर मैं आपको ऑपरेटर का एंड टाइम दिया उसका मतलब क्या होता है, आपको ऑपरेटर को एंड टाइम ऑपरेट करना है। उसके बाद आपने कहा कि जो मेरा ऑपरेटर होता है quantum mechanics के अंदर वो तो लीनियर होते हैं। That means linear operator क्या क्या फॉलो करेंगे, लीनियर ऑपरेटर की मैंने हमने प्रॉपर्टीज़ की यहाँ पर बात की। उसके बाद मैंने आपको सारे ऑपरेटर कराए, किस किस ऑब्जर्वेबल के कॉरस्पॉन्डिंग आपके पास कौन कौन से ऑपरेटर्स थे। तो अभी तक जिन मोशंस की हमने बात की, मैंने कहा था कि कुल मिलाकर आपको माइक्रोस्कोपिक स्केल के ऊपर आपको चार टाइप के मोशन देखने को मिलने वाले हैं। आपको ट्रांसलेशन मोशन देखने को मिलने वाला है, आपको रोटेशन मोशन देखने को, वाइब्रेशन देखने को मिलने वाला है, आपको रोटेशन देखने को मिलने वाला है और आपको इलेक्ट्रॉनिकल मोशन देखने को मिलने वाला है। हमने अभी तक जिन ऑपरेटर को देखा वहाँ पर हमारे पास एक्स था, वाई था, जेड था। That means हमने अभी तक कार्टेशियन कार्टेशियन कोऑर्डिनेट की बात की थी, हमने अभी तक पोलर कोऑर्डिनेट की बात नहीं की। कार्टेशियन कोऑर्डिनेट मेरे पास कब आते हैं? जब आपका मोशन क्या हो, जब आपका मोशन ट्रांसलेशन होता है, आपका मोशन वाइब्रेशन होता है, तब आपके पास कौन से कोऑर्डिनेशन आते हैं? तब आपके पास कार्टेशियन कोऑर्डिनेट आते हैं। जब आप रोटेशन मोशन के अंदर होते हो, जब इलेक्ट्रॉनिकल मोशन के अंदर होते हो, तब आपके पास कौन से कोऑर्डिनेट होते हैं? आपके पास होते हैं पोलर कोऑर्डिनेट। तो जब हम इन मोशन की बात करेंगे, रोटेशनल मोशन की बात करेंगे, इलेक्ट्रॉनिकल मोशन की बात करेंगे, उनके ऑपरेटर्स हम लोग तभी पढ़ेंगे। अभी तक मैंने आपको जितने भी ऑपरेटर पढ़ाए हैं वो अप्लाई हम कर सकते हैं अगर हमारा माइक्रोस्कोपिक मैटर किसके अंदर हो, ट्रांसलेशन मोशन के अंदर हो या फिर वाइब्रेशनल मोशन के अंदर हो। अभी तक हम लोगों ने lecture 1 lecture 2 के अंदर इतना ही पढ़ा था। डिफ्रेंशिएशन के फॉर्मुलेज काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप मेरे लेक्चर 2 को देख लीजिए जहाँ पर मैंने आपको डिफ्रेंशिएशन के फॉर्मुलेज अच्छे से कराए थे। नेक्स्ट क्लास के अंदर हम लोग स्टार्ट करेंगे कॉम्यूटेटर। कॉम्यूटेटर भी एक एप्लीकेशन होती है, कॉम्यूटेटर भी एक हमारे पास क्या होती है, हमारे पास ऑपरेटर की एक प्रॉपर्टी होती है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। हर साल आपको कॉम्यूटेटर से क्वेश्चन देखने को मिलने वाला है। अभी तक जो हमने पढ़ा वो काफ़ी बेसिक था, जो हम आगे पढ़ेंगे हम लोग कॉम्यूटेटर पढ़ेंगे, हर्मिशन पढ़ेंगे, नॉर्मलाइजेशन पढ़ेंगे, प्रोबेबिलिटी पढ़ेंगे। वहाँ पर हमें इन बेसिक्स नॉलेज की क्या पड़ेगी, ज़रूरत पड़ेगी। इसीलिए मैं बेसिक के ऊपर ज़्यादा फोकस कर रहा हूँ। आपका अगर बेसिक क्लियर होगा तो आप quantum chemistry के अंदर अच्छा स्कोर ईजिली कर सकते हो। quantum chemistry के अंदर जो क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे एग्जाम के अंदर, वो विद इन मिनट्स आप सोल्व कर दोगे। आपको लगेगा कि आपके पास जो वेव फंक्शन इतने बड़े बड़े होते हैं, ऑपरेटर तो इतना बड़ा बड़ा होता है, तो मैं उनको अप्लाई करूँगा टाइम लगेगा। इसके अंदर बिल्कुल भी टाइम नहीं लगने वाला, सारी चीज़ें बहुत ईजी हो जाएंगी अगर आपके बेसिक स्ट्रॉन्ग है तो। इसलिए मैं बेसिक के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस करूँगा और जो मेरी यूनिट 1 है quantum chemistry की, इसको मैं आराम आराम से कंप्लीट करूँगा, आपको सभी चीज़ें अच्छे से पढ़ाने वाला हूँ। तो नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम लोग बात करने वाले कॉम्यूटेटर की। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको आज का लेक्चर अच्छा लगा तो प्लीज़ यहाँ को लाइक कीजिए। अगर आपको कोई भी दिक्कत है तो आप कमेंट कीजिए, मैं आपके क्वेश्चन का डाउट, क्वेश्चन का सोल्यूशन पक्का आपको देने वाला हूँ। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, जहाँ पर हम बात करेंगे कॉम्यूटेटर की। तब तक पढ़ते रहिए, पढ़ाते रहिए और खुश रहिए। Thank you.